है हलो गाइस कैसे सब उमीद है सब खह्यारयत से होंगे आज जो हमारी टूर्ख है वो है multiplication ट्रुक्स multiplication हैं कुछी seconds में कैसे निकल सकते हैं किसी भी डीजिट की मौलड़िट्केशन हम कुछी seconds में सेकंडनेंगे इसके लिए मैंने बहुत सारी tricks देखके रखी है और सबसे पहले हम trick 1 देखेंगे तो हमारी trick 1 क्या है हमारी trick 1 है जो 100 से नीचे होते हैं below 100 numbers लेकिन 100 के पास जो उसके नीचे वाले numbers होते हैं जैसे 92, 94, 96, 98 उनमें हम multiplication कैसे कर सकते हैं तो आएए आपको दिखाते हैं चलो मैं दो numbers लेता हूं जो 100 से below 100 के नजदीक हो ठीक है जैसे मैं लेता हूं 92 और 96 ले मैंने दो number तो अब ये 92 कितना कम है 100 से 8 कम है तो मैं minus 8 लिखता हूं ये 96 कितना कम है 4 कम है तो minus 4 लिखता हूं ठीक है अब मैं क्या करूंगा ये 8 कम था तो minus 8 लिखा ये 4 कम था तो minus 4 लिखा इन दोनों का multiply कितना होता है 8 4 जा 8 4 is 32 तो मैंने 32 यहां पे लिखा ठीक है आगे इतना अब दूसरा step क्या करना है ये 92 मेंसे ये 4 गटाने है ये 96 मेंसे ये 8 गटाने है अब 92 मेंसे 4 गटाऊंगे तो वो 88 आएगा 56 मेंसे माइनस 8 करोगे तो वो भी 88 आएगा इस मेंसे माइनस करो ये इस मेंसे माइनस करो वो सेम है तो 92 मेंस 4 minus किया यहां पे minus है तो minus किया तो वो कितना है 88 तो आपका answer ये मिल गया फिर से मैं बोलूँगा ये 100 से कितना कम है 8 तो minus 8 ये 100 से कितना कम है 4 तो minus 4 फिर ये जो 8 और 4 है इन दोनों को multiply देना है वो आया 32 मैंने 32 लिखा फिर ये कम है तो minus ही करेंगे जैसे मैंने minus लिखा तो 92 मैंसे 4 निकाले तो वो कितना हुआ 88 तो हमारा answer जो है वो 8832 है ऐसी मैं दूसरी example भी ले लेता हूँ जैसे मैं ले लेता हूँ 88 into 93 ठीक है 88 100 मैं से कितना कम है 88 89 90 मतलब 12 कम है 100 से तो minus 12 93 100 में से कितना कम है साथ कम है तो minus 7 ठीक है अब 12 और 7 का सबसे पहले हम multiplication करेंगे यह होगे 7 to 14 4 1 carry 7 1 7 और एक 8 या है 84 तो इन दूनों का multiply है 84 अब हमें क्या करना है यहां तो 88 से 7 minus करना है यहां तो 99 93 से 12 minus करना है दूनों से ही निकलेंगे अब 88 से 7 minus किया तो वह कितना होगे 81 यहां पर आएगा हमारा 81 यह है इसका अंसर आपका पुलेटर से भी देख सकते हो यही है या ना है और यह एक्जम्पल ले लेता हूं मैं 91 96 ठीक है यह भी 100 से कम है दोनों और 100 के नजदीक है त 91 मतलब 100 से कितना कम है 9 तो माइनस 9 लिखा 96 100 में से कितना कम है 4 तो माइनस 4 लिखा ठीक है अब इन दोनों का multiply 9 4 कितना होता है 9 इंटो 4 होता है 36 36 आया अब 91 में से 4 निकालेंगे 96 में से 9 निकालेंगे वह तो सेम ही है 91 से 4 minus किये तो वह कितना हो गया 87 यह आपका आंसर मिल तो आपको ट्रिक वन जो बिलू 100 के numbers मतलब 100 से जो कम numbers है और 100 के पास जो होते हैं उनकी ट्रिक आपको समझ आ गई होगी अब चलते हैं ट्रिक 2 की तरफ अब जो हमारी ट्रिक 2 है वह एबो 100 के अबो जो number से उन पे apply होती है खासकर जो 100 के करीब हो जैसे मैं ले लेता हूं 102 102 104 ठीक है तो यह 102 कितना ज्यादा है 100 से प्लस 2 104 कितना है प्लस 4 तो हम पहले की तरह इन दोने को multiply करेंगे 4208 लेकिन 08 लिखना है दो डिजिट याद रखना है ठीक है जैसे वहाँ पे 416 आता था वैसे हम 4208 आ करा है तो 0 जरूरी लिखना है इसके साथ और फिर यह 102 को य 4 एड करेंगे वहाँ पे माइनस करते थे यहाँ पे एक्स्ट्रा दो है इसको 4 है यह एक्स्ट्रा इसको 2 है एक्स्ट्रा तो इसलिए एड ही करने है 102 को 4 एड करेंगे तो कितना हो गया 106 यह आपका answer मिल गया ठीक है मैं और एक पताता हूं जैसे मैंने लिया 104 107 इसमें से कितना ज्यादा है 400 से इसमें से 7 ज्यादा है 100 से ठीक है पहले इन दोनों का multiply करेंगे 7 4 is 28 और फिर यह 104 को 7 एड करेंगे 107 को 4 एड करेंगे वह सेम है 104 को 7 एड करेंगे तो 111 यह आपका answer आ गया ठीक है अब और एक दिखाएंगे जैसे 112 तोड़ा बड़ा वाला लेलते है 112 104 ठीक है अब इसमें से कितने ज्यादा है 12 इसमें से कितने ज्यादा है 4 ठीक है 12 इंटो 4 कितना होता है पहले इंदोन को multiply 12 12 होगे 24 24 48 यह 4 2's are 8 4 1's are 4 48 आया ठीक है अब क्या करना है 12 को यह 4 add करने है 104 को 12 add करने है 112 को 4 add कि तो 116 यह आपका answer है ठीक है अब आप बोलोगी 200 होगा उसको क्या करेंगे for example अगर कभी ऐसे होगा 206 208 ठीक है जैसे हमने पिछली जब हम square कर रहे थे digits का जैसे हमने वहाँ पर किया था double वैसे हमें यहाँ पर भी double करना है आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं जिसमें हम squaring सीख रहे थे किसी भी number का अब यह 200 से कितने ज्यादा है 6 ज्यादा है तो plus 6 यह 200 से कितना ज्यादा है 8 ज्यादा है तो plus 8 ठीक है 6 8 इनका multiply कितना होता है 48 यह तो हमें आ गया अब जो यह 206 इसको 8 एड़ करेंगे तो कितने होगे 8 और 6 14 होगे 214 तो 14 अब हमें सीधे 214 लिखना था लेकिन हमें 214 नहीं लिखना है क्योंकि यह 100 नहीं है यह 200 है यह उसका double है इसलिए हम 214 का double लिखेंगे मलब 214 और 214 चार चार आट एक दो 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 चार हमें लिखना है 4 2 8 यह इसका answer आएगा ठीक है आप समझ गए क्योंकि मैंने परसु भी बोला 10 raised to 0 1 होता है 10 raised to 1 10 होता है 10 raised to 200 होता है यह बेस है 100 10 raised to 3000 होता है 100 और 1000 के बीच में कोई बेस नहीं है तो 200 बेस नहीं है इसलिए जो हम 200 consider करते हैं तो हमें double लेना है अब अगर मैं 300 ले लेता हूँ जैसे 306 310 ठीक है मैंने अब 300 वाला लिया अब यहां पर कितने ज्यादा है 6 तो प्लस 6 यहां पर कितने ज्यादा है 10 तो प्लस 10 सबसे पहले हम क्या करते हैं इन दोनों को multiply 10 6 is 60 60 आया अब 210 को 6 यहां 316 अब 316 लिखशना था लेकिन हमें 316 चेंज सबसे हैं अटरा एक कैरी तीन और इक होगे चार ठीक है तीन तीन होगे नाव तो हमरा आंसर क्या आएगा 948 तो हमारा हुआज आहा हमारा 60 और तीन तीनसो छेनधर और आज और यह 306 और 10 कितने होगे 316 इसका 3 गुना वो कितना 948 तो हम यहां पर सार कौन से निकाले 100 के बिलो कौन से होंगे अब ham चलते हैं ट्रक 3 की तरफ ये एग नंबर्स के लिए है जैसे अब हमosition के बिलो वाले नंबर्स 98 न्टीटो को माल्टिप्लाई करते थे से सेस्थ चे भी ळाद नंबर्स 112 113 ऐसे माल्टिप्लाई कर रहे थे अब हम उन numbers का multiply करेंगे जो 100 के below भी आते हैं और above भी आते हैं जैसे अब अब ही अगर में ले लेता हूँ 97 multiplied by 102 ठीक है 97 multiplied by 102 तो अब क्या करेंगे 97 से कितना काम है 100 से कितना काम है 3 काम है 100 से कितना ज्यादा है 2 ज्यादा है ठीक है अब आप देखो यहाँ पे थोड़ासा difference है अब यह 97 को 2 add करेंगे तो वो भी 99 मिल जाएगा 102 को यह 3 minus करेंगे तो वो भी 99 मिल जाएगा तो मैं यहाँ पे लिखूंगा 99 ठीक है अब 3 2s कितना होता है 3 into 2 होता है 6 तो मैं यहाँ पे लिखूंगा minus 6 ठीक है लेकिन मुझे क्या करना है यहाँ पे और 2 0 add करना है यह याद रखना है इसमें थोड़ासा difference है मैं क्या करूंगा यह 97 प्लस 2 होगे 99 यह 102 में से 3 minus करना है उसके पीछे 2 0 लगाने है फिर क्या करना है इन दूनों का multiply करना है वो यहाँ पे minus करना है ठीक है तो यह कितना हुआ 10 में से 6 गए तो 4 9 आएगा 9 ही यहाँ पे 9 बचेगा यहाँ पे कितना बचेगा 8 यहाँ पे भी बचेगा कितना 9 9 is 9 4 ठीक है 10 में से 6 गए 4 यहाँ पे 9 यहाँ पे यह एक जो इदर दिया था वो 8 आएगा यह आएगा 9 8 9 4 और भी और एक दिखा देता हूँ अब जैसे में लेता हूँ 104 multiplied by 96 ठीक है अब यह कितने ज्यादा है 100 से 4 ज्यादा है तो plus 4 यह कितना कम है 100 से 4 माइनस है तो minus 4 ठीक है अब हम क्या करेंगे 104 से यह 4 माइनस करेंगे तो वो भी 100 होता है 96 को यह 4 प्लस करेंगे तो वो भी 100 होता है तो हम लिखेंगे 100 लेकिन हमें क्या करना है 100 से ज्यादा है 100 से कम है इसलिए हम यहाँ पे 2 0 add करेंगे ठीक है यह याद रखना है 2-0 add करने, यहाँ पे भी मैंने 2-0 add किये थे, यह आता था 99, यह आता था 99, 2-0 add किये, यहाँ पे भी 2-0 add करने है, फिर हमें क्या करना है इन दोनों का multiply लिखना है, वो minus करना है, इन दोनों का multiply कितना है 4-4 is 16, तो 16 minus किया, ठीक है तो यह कितना है यह 10 है 10 में से 6 गया तो 4 9 में से 1 गया तो 8 ठीक है यह 9 में से यह हो गया 9 तो कि यह भी बच्चा है 9 यह भी कितना है 9, 9, 8, 4 मुझे लगता है आपको यह भी समझ आ गया होगे यह कैसे निकालना है तो यह कौन सा था अगर थे वो 100 और below 100 दोनों होंगे ठीक है तो अब हम क्या करेंगे अब हम next truck की तरफ चलेंगे चलो अब हम चलते है truck 4 की तरफ truck 4 का मतलब हमने 0 between लिखा है इसका मतलब क्या हुआ वो numbers जिनके बीच में 0 आता है जिनके बीच में 0 आता है जैसे मैं लिखूंगा 202 306 तो दोनों के बीच में क्या है 0 तो यहाँ पर करना क्या है ज्यादा कुछ नहीं करना है बस आप देखते रहो 6 into 2 इन दोनों का multiply कितना होता है 12 12 लिखा फिर ये cross multiply करना है 6 2 is 12 3 2 is 6 इन दोनों का multiply 12 इन दोनों का multiply 6 12 और 6 कितने होते हैं 18 तो यह 18 में यहाँ पर लिखूंगा ठीक है सबसे पहले इन दोनों का multiply यहाँ पर आए 12 फिर इन का multiply यहाँ आए 18 6 2 is 12 3 2 is 6 फिर इनको plus करना है वो 18 यहाँ पर लिखना है 3 2 is 6 तो यहाँ पर लिखना है तो आपका answer आ गया फिर से मैं और एक बार दिखा था हूँ यह है 406 यह है 302 6 इंटर 2 कितना होता है पहले यह दोनों का multiply 12 फिर यह दोनों का cross multiply 4 2 is 6 4 2 is 8 6 3 is 18 18 और 8 कितने होते है 26 ठीक है तो यहाँ पर लिखा मैं है 26 4 3 is 12 यह आगया आपका answer मुझे लगता आपको समझाया होगा और एक लिए लेता हूँ मैं मैं ले लेता हूँ 303 801 ठीक है दिखो यहाँ पर आपको थोड़ा सा सूचना पड़ेगा 3 1 3 इंटर 1 के दोनों के दोनों दे 3 तो मैं यहाँ पर 3 लिखता लेकिन यहाँ पर 6 इंटर 2 इस 12 दो डिजिट आए 6 2 इस 12 दो डिजिट आए तो यहाँ पर कितना डिजिट लेना है हमें दो डिजिट याद रखना है 3 1 इस 3 लेकिन 0 3 लिखना है दो डिजिट लिखने है फिर इन दोनों का माल्टप्लाइ 3 1 होता है 3 8 3s 24 वो कितने होगे 27 तो अब हम यहाँ पर लिखना है 27 8 3 8 इंडो 3 8 का माल्टप्लाइ 3 से कितना होगे 24 तो यह आपका आंसर आगे याद रखना है जब यह वर्टिकल दो करेंगे 3 1 is 3 तो हमने लिखा 0 3 3 यह नहीं लिखना है 0 3 लिखना है फिर इन दोनों का माल्टप्लाइ इन दोनों का माल्टप्लाइ इन दोनों का सम ठीक है 27 फिर 27 यहां पे लिखा 8 3 24 वो यहां पे लिखा आपको समझ आ गया होगा अभी औरी एक्जम्पल दे देता हूँ आपको थोड़ा और समझ में आएगा जैसे मैं ले लेता हूँ 9 0 7 7 0 8 यह एक्जम्पल क्यों मैंने लिए अभी आप देखोगे जब इन दोनों का माल्टिप्लाई करना हो ठीक है 7 into 8 7 का 8 से माल्टिप्लाई देंगे तो कितना होता है 56 7 8 जा हो 56 56 लिखा अब इन दोनों का और इन दोनों का माल्टिप्लाई देंगे 9 8 सा 9 into 8 होता है 72 ठीक है 7 7 is 49 नव दो होगे 11 आप इनका multiply यह और यह जो multiplication होता है यह पहले लिखा 72 77 is 49 इन दोनों का plus करना है 9 9 और दो होते 11 एक एक आए carry 7 और 4 होगे 11 और 12 यह आया 1 2 1 तो अब हमें यहां पर लिखना था 1 2 1 लेकिन मैं 2 1 लिखूंगा यह 1 जो है नवे यह carry ऩ़ां पर यह carry अलांगा मैं यहाद रखना 3 आते हैं तो एक carry यह आता है या carry आया फिर यह जो vertical दो होए इन दोनों का the multiply यहां पर लिखना है 97 कितना होतै है multiply 63 तो मैं कितना लिखूंगा यह जो यहां पर एक था यहां पर आया था। कितना लिखना तो वान केरी लाओंगा सेवन नाइन कितना होता है 63 और यह एक होगे 64 तो यह आपका आंसर मिल गया ठीक है मुझे लगता है आपको यह ट्रुक भी समझाई होगी अब चलते हैं next की तरफ तो हम चलते हैं ट्रुक 5 की तरफ ट्रुक 5 में क्या है ट्रुक 5 हम उन चीज़ों का मॉल्ट्प्लाई देंगे जिनका पहला डिजिट सेम होगा ठीक है, जब multiply होगी, तो पहला digit अगर same हो, और last digit का sum 10 आता हो, तो हम ये trick apply कर सकते हैं, ठीक है, मतलब इन दोनों का sum 10 आता है, 7 और 3 के 10, और ये 10s digit जो है, ये same है, और once digit का sum 10 आता है, तो हम एक trick apply कर सकते हैं, वो कौन सी trick है, ये 7 इंटो 3 का multiply करना है, 7 इंटो 3 होता है, 21, ठीक है, और फिर ये 3 के बाद कौन सा number आता है, 4, तो इस 3 को इसके बाद वाले number के साथ multiply करना है, 3 इंटो 4 कितना होता है, 12, ये इसका answer आया, लेकिन condition क्या होनी चाहिए, 10s digit, इसको 10s digit बोलते हैं, ठीक है, 30, 30, 10s digit है, तो ये सेम होना चाहिए, और 1s digit जो है, इन दोनों का sum होना चाहिए, ये 10, तबी इन दोनों का multiply होता है, 21, और इसके बाद वाले number के साथ, इसका multiply होता है, 12, ये इसका answer आएगा, ठीक है, और भी एक दिखाता हो, 42, दूसरा क्या होगा फि ये 4 और फूर सेम है, ठीक है, तो ये क्या हैगा, 82 के साथ multiply, 8 into 2 होगे 16, और 4 के बाद वाला कौन सा number है, 5, उसके साथ इसका multiply 5 into 4 is 20, ये इसका answer आएगा, ठीक है, जैसे मैं और एक number ले लेता हूँ, 31, 39, ठीक है, ये दोनों का sum 10 है, 1 is digit का sum 10 है, 10 is digit is same है, इसलिए इस पे ये apply हो सकता है, आप जग कर सकते है, calculator पे answer सेम आएगा, ये 9 into 1, 9, लेकिन हमें 9 नहीं लिखना है, ठीक है, 2 digit लिखने है, जैसे यहां पे 8, 2 is 16, तो 16, यहां पे 9, 9 के साथ multiply 1 का होगा, तो 9 लिखना था, लेकिन हम 09 लिखेंगे, याद रखना है, 2 digit हमेशा, तीन के बाद कौन सा digit है, 4, इसके साथ multiply, 4 into 3 होता है, 12, यह आपका answer आगया, तो यह trick किन digits पे चलती है, जो जिनका 10s digit सेम होता है, और 1s digit का sum 10 होता है, यह सिर्फ उस पे apply होती है, तो चलते हैं, next trick की तरफ, तो जो हमारी अब next trick है, वो किस पे apply होती है, जहां पे हमारा multiply, 1 के number से होगा, 1 होगा, 11 होगा, 11 होगा, 11 होगा, किसी पी digit का multiply, जो जिसमें 1s भी 1 हो, 10s भी 100 भी इसके साथ हो, मतलब 92 into 11, 93 into, 193 into 111, ऐसे, ठीक है, जब series 1 की हो, उसके साथ, हमारा किसी दूसरी series का multiply हो, तब हम क्या कर सकते हैं, जैसे मैं अभी लिखूँगा, 65, ठीक है, इसका multiply 11 के साथ करूँगा मैं, तो हमें क्या करना है, देखे हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें, जो यह 65 है, यह सीधे उठाके नीचे लिखना है, ठीक है, फिर देखने हैं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, 65 को नीचे लाएंगे, फिर अगर यह 11 दो डिजिट है, तो एक, एक सीरो यह साइड में भी, और यह साइड में भी, और 11 टू डिजिट नमबर है, तो दो दो को मड़, साम करेंगे, ठीक है, साम करना है, 5 प्लस 0 कितना होता है, 5, फिर यह दो को साम करेंगे, 6 और 5 कितने होते हैं, 11, 1, 1 कैरी आया, ठीक है, एक ही लिखना है, 6 और प्लस 0 कितना है, 6 और वो कैरी वाला 1 आगे है, 7, यह हमारा आंसर है, मैं फिर से दिखाता हूँ, जैसे यहां पे, 62 into 11, ठीक है, 62, 11, ठीक है, 62 को सीधे नीचे लाना है, 62 को सीधे नीचे लाया, फिर देखना है, यहां पे कितने डिजिट्स है, सीरीज 1 के 2, तो 1, 1, 0 यहां पे, 1, 0 यहां पे लिखना है, बस इतना ही करना है, फिर अगर यह 2 है, तो 2, 2 को सम करना है, 2 प्लस 0 is 2, 6 प्लस 2 is, कितना होता है, 6 और 2 होते, 8, 6 प्लस 0 is 6, तो यह आपका आंसर आ गया, 6, 82, ऐसी अगर 3 डिजिट वाला हो, तो उस पे भी आप ऐसी ही कर सकते हैं, ठीक है, मैं दिखाता हूँ, जैसे मैं यहां पे लिखता हूँ, 1, 4, 8, into 1, 1, 1, तो अब हमें क्या करना है, पहले तो 148 को नीचे लाना है, मैंने लाया, 1, 4, 8, ठीक है, अब यह 3, सीरीज 1 वाले 3 है, तो यहां पे 2, 0, यहां पे 2, 0, इतना समझा है, अब क्या करना है, अब सम करना है, लेकिन कितने कितने डिजिट को, 3, 3 डिजिट को, क्योंकि यहां पे दूर सीरीज 11 था, तो दूदूरीज को यहां पे 111 है तो तीन तीन डिजिट्स को सबसे पहले इन तीन डिजिट्स को यह कितना हो गए 8 प्लस 0 प्लस 0 आठ ही आएगा फिर यह वाला छोड़ के यह तीन बच्चे 0 प्लस 8 प्लस 4 आठो चार होते 12 एक आया कैरी वो एक यहां पे लाते हैं अब यह भी खतम अब यह तीन को यह कितना हो गया 8 चार 12 और एक 13 और एक 14 4 एक आया कैरी फिर से अब यह भी खतम अब यह तीन को 4 और एक 5 पांच और एक इतने हो गया 6 यह हो गया 6 ठीक है अब यह भी खतम अब बचे ये तीन ये कितना बचा टोटल एक तो ये आपका अंसर आएगा 16428 मुझे लगता है आपको ये भी समझाया होगा ऐसी चार डिजिट वाले होगे तो 41111114 होगे तो 330 एक साइड दूसरी साइड आ सकते हैं ठीक है अब कभी अब हैसे अब का है 14 मुझे हम देंगे 1111 मloron से मतलब के तीन डिजिट नंबर से इसका मुझे देंगि तो यहाँ पर आम क्या करना है यहाँ पर हम काम करें 14 को सीघे नीचे लाइंगे तो यहां पर कितना है तो दो जीरो यहाँ पे लिखेंगे तो जीरो तो तीन तीन का साम करेंगे यह 4 प्लस 0 प्लस 0 4 आएगा फिर यह 0 तो खतम अब यह 3 का 0 प्लस 4 प्लस 1 5 आया यह 0 तो खतम अब यह 3 का 4 प्लस 1 प्लस 0 4 प्लस 1 थे 5 थे 5 थे 5 ही ठीक है यह 4 खतम अब यह 3 का 1 प्लस 0 प्लस 0 कितना थे 1 यह आपका अंसर मिलेगा 1554, उमीद है आपको यह ट्रुक भी समझाए होगी कि जो वदवद होता है, वान सीरियस वाले होते हैं, उनको किसी के सब मानलेपलाई करेंगे तो हमारा अंसर क्या निकलता है, उमीद है आप सबको यह multiplication trick समझाए होगी Thank you